आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे डेरोबिन क्रीम के फायदे, नुकसान और उपयोग एवं सावधानियां के बारे में। डेरोबिन क्रीम के कई फायदे होते हैं। डेरोबिन क्रीम डॉक्टर द्वारा पर्चे पर दी जाने वाली एक दवा है जो मेडिकल स्टोर पर ऑइंटमेंट के रूप में उपलब्ध होती है। डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल मुख्यतः त्वचा संबंधी रोगों के उपचार के लिए किया जाता है। डेरोबिन क्रीम डॉक्टर द्वारा व्यक्ति की स्थिति, आयु और लिंग देखकर दी जाती है। डेरोबिन क्रीम के फायदे और उपयोग। एक, डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल सोरायसिस के इलाज के लिए बेहद फायदेमंद होता है। सोरायसिस एक ऐसी समस्या है जिसमें त्वचा कोशिकाएं बहुत तेजी से वृद्धि करने लगती है, जिसकी वजह से त्वचा पर स्केल और सूखे पैच बन जाते हैं। शरीर के किसी भी भाग पर यह समस्या उत्पन्न हो सकती है, परंतु अधिकांश यह समस्या निचली पीठ, कोहनियों और घुटनों में देखी जाती है। सोरायसिस से पीड़ित व्यक्ति को डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल नियमित रूप से करना चाहिए। दो, डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल डर्मेटाइटिस की समस्या को दूर करने के लिए किया जा सकता है। डर्मेटाइटिस एक ऐसी समस्या है जिसमें त्वचा पर लालिमा उत्पन्न हो जाती है। इस स्थिति में त्वचा पर लालिमा होने के साथ साथ जलन और सूजन की समस्या भी उत्पन्न हो जाती है। त्वचा पर लालिमा के साथ छाले हो जाते हैं, जिससे त्वचा से द्रव, त्वचा पर पपड़ी जैसी समस्याएं भी उत्पन्न हो जाती है। अतः डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल करना इस स्थिति में फायदेमंद होता है। डर्मेटाइटिस से प्रभावित भाग पर डेरोबिन क्रीम का उचित मात्रा में इस्तेमाल करने से डर्मेटाइटिस की समस्या ठीक होने में मदद मिलती है। तीन, डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल खुजली, मुहासे और छाई की समस्या को दूर करने के लिए किया जाता है। त्वचा पर खुजली, मुहासे की समस्या उत्पन्न होने पर डेरोबिन क्रीम का उपयोग करना लाभदायक होता है, परंतु इन समस्याओं के उपचार के लिए डेरोबिन क्रीम का उपयोग करने से पहले डॉक्टर से सलाह अवश्य लेनी चाहिए। चार, डेरोबिन क्रीम का उपयोग जीर्ण रोग और छाल रोग के लिए किया जा सकता है। जीर्ण और छाल रोग एक प्रकार के त्वचा रोग है, जिसे ठीक करने के लिए डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल करना फायदेमंद होता है। त्वचा के संक्रमित हो जाने पर जीर्ण और छाल रोग जैसी समस्याएं उत्पन्न हो जाती है, जिसे ठीक करने के लिए डॉक्टर की सलाह पर डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल करना लाभदायक होता है। पाँच, डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल त्वचा पर भूरे धब्बे और लालिमा की समस्या को दूर करने के लिए किया जा सकता है। कई लोगों की त्वचा संक्रमित हो जाती है, जिसकी वजह से त्वचा पर अक्सर भूरे धब्बे और लालिमा जैसी समस्या उत्पन्न हो जाती है। त्वचा पर भूरे धब्बे और लालिमा से छुटकारा पाने के लिए डॉक्टर की सलाह पर ही नियमित रूप से डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल करें। डेरोबिन क्रीम के साइड इफेक्ट्स। डेरोबिन क्रीम से त्वचा पर कोई दुष्प्रभाव नहीं होते हैं, परंतु कुछ स्थिति पर इसके दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे एक, त्वचा पर लालिमा, दो, संपर्क रोग, तीन, कूपशोथ, चार, प्रत्युत्सात्मक प्रतिक्रियाएं, पाँच, रंजकता, छह, जिस भाग पर डेरोबिन क्रीम लगाई गई हो उसके आसपास जलन होना, सात, उत्तेजक प्रतिक्रियाएं, आठ, गंभीर प्रत्युत्सात्मक प्रतिक्रिया इत्यादि। डेरोबिन क्रीम का इस्तेमाल करते समय सावधानियां। त्वचा शोथ, दुर्दमता, संक्रमण और धूप से तपी हुई त्वचा पर डेरोबिन क्रीम का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन स्थितियों में डेरोबिन क्रीम का उपयोग करने से त्वचा पर हानिकारक प्रभाव हो सकते हैं। गर्भवती महिलाएं और स्तनपान कराने वाली महिलाएं को डेरोबिन क्रीम का उपयोग करने से पहले डॉक्टर से सलाह लें। इसके बाद डेरोबिन क्रीम का उपयोग करें। डेरोबिन क्रीम को मुंह, आंख, नाक और शरीर के अन्य भाग जो संक्रमित न हो उनके संपर्क से दूर रखें। इसके अलावा छोटे बच्चों से भी डेरोबिन क्रीम को दूर रखें। तो यह थी डेरोबिन क्रीम के उपयोग, फायदे, नुकसान और सावधानियां के बारे में जानकारी। आशा करते हैं कि आप जो जानकारी जानने चाहते थे आपको वह जानकारी अवश्य मिली होगी। और इसी तरह की जानकारी जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।